नमस्कार साथियों, ये dictation 70 WPM की रहेगी, यानी कि 70 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से बोली जाएगी। इसमें थोड़ा सा फ्लक्चुएशन रहता है और वो हर dictation में रहता है, ठीक है। फ्लक्चुएशन का मतलब ये है कि गति थोड़ी सी या तो बढ़ेगी बीच में या फिर थोड़ी सी कम होगी, ठीक है। ये तरीका सेम वही पैटर्न मैं यूज करता हूँ जो आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। एक लेवल पे dictation कभी भी नहीं चलती है, तो इस चीज़ का ध्यान रख के आपको ये dictation लिखनी है, ठीक है। इसमें स्पीड बढ़ भी सकती है बीच में और स्पीड कम भी हो सकती है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिए। बाकी एवरेज निकालेंगे तो 70 WPM की रहेगी और इसमें शब्द रहेंगे 600, तो उसके हिसाब से आप पूरी लिखेंगे और ट्रांसलेशन करेंगे तब वर्ड को टाइप करके आप देख लेना कि कितनी स्पीड आती है, ठीक है। तो आराम से लिखिएगा और अनुवाद कीजिएगा। इसको मैं एग्जाम के पैटर्न के आधार पर बोलूँगा, बाकी तो सारी dictation वैसी ही रहती है, लेकिन ये 70 WPM पे जो वहाँ पे आपको मिलेगी। बाकी dictation शायद 80 पे है शायद भी, और अभी 70 की स्पीड पे मैंने नहीं दी है, तो ये 70 की स्पीड पे रहेगी। तो इसको अच्छे से लिखिएगा, अच्छे से अनुवाद कीजिएगा। और बाकी आपके प्रॉब्लम क्या आती है इसमें, छोटे शब्द छूट रहे हैं, बड़े शब्द छूट रहे हैं, उनको सभी को देखना है और उनकी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। और जो कमी आ रही है उसी पे अभी काम करना आपको, ठीक है, जो गलती आ रही है। तो चलिए शुरू करते हैं। dictation स्टार्ट होगी 3 सेकंड बाद। हाँ, बाकी या, इसके लिए आप पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। बाकी आप टेलीग्राम पे सीधा जाके Stenographer Lokesh डाल के आप सर्च कर सकते हैं। टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे तो आप पाएंगे कि काफ़ी सारी outlines की पीडीएफ है, मैटर की पीडीएफ है, काफ़ी सारे लीगल शब्द मैंने वहाँ पे डाल रखे हैं, तो आप वहाँ पे जाके इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी dictation स्टार्ट होगी 3 सेकंड बाद। स्टार्ट। प्रस्तुत प्रकरण में याचिका के अनुसार प्रार्थीगण का विवाह उक्त दिनांक को हिंदू रीति रिवाज अनुसार हुआ था, किंतु उनके दाम्पत्य संबंधों से कोई संतान नहीं हुई। विराम। प्रारंभ से ही उनमें अत्यधिक वैचारिक मतभेद रहे, जिससे आई कटुता के चलते उक्त दिनांक से वे पृथक निवास कर रहे हैं। विराम। उनके बीच मेल मिलाप के सभी प्रयास विफल रहे। विराम। भविष्य में भी उनके मधुर दाम्पत्य जीवन की संभावना नहीं रही है। विराम। अतः उनके द्वारा स्वेच्छया आपसी सहमति से विवाह विच्छेद लेना निश्चित किया। विराम। उनके विवाह के अवसर पर रीति रिवाज अनुसार एक दूसरे को दिया गया सामान आदि समाज के सामने उक्त दिनांक को प्राप्त कर लिया है तथा प्रार्थी पक्ष द्वारा प्रार्थी को भरण पोषण के लिए अदा करना तय कर उसी दिन चेक से दिए और शेष राशि बाद में अदा करना तय किया गया तथा विवाह विच्छेद की डिक्री होने के बाद वे एक दूसरे के विरुद्ध किसी भी प्रकार की सिविल दांडिक आदि कार्यवाही नहीं करेंगे। विराम। अतः उनके द्वारा बिना दुर्भिसंधि प्रस्तुत विवाह विच्छेद याचिका स्वीकार कर उन्हें आपसी सहमति के आधार पर विवाह विच्छेद की आज्ञप्ति दी जावे। विराम पैरा। प्रस्तुत याचिका संदर्भ में उक्त दिनांक को प्रार्थीगण को उनके वैवाहिक संबंध बचाने के लिए समझाया गया, किंतु प्रार्थीगण ने वैचारिक मतभेद कटुता बढ़ जाने से उनमें सामंजस्य संभव नहीं है। विराम। अतः प्रार्थीगण के प्रारंभिक कथन अभिलिखित कर विधि अनुसार छः माह बाद की तिथि अंतिम कथन हेतु नियत की गई। प्रार्थीगण अंतिम कथन हेतु तिथि पर परिजन अभिभाषक सहित उपस्थित हुए। विराम। प्रार्थीगण को वैवाहिक जीवन बचाने के लिए सुलह और है समझाने का भरपूर प्रयास किया गया, किंतु सुलह प्रयास विफल रहा। विराम। अंततः प्रार्थीगण के अंतिम कथन लेखबद्ध किए गए। विराम पैरा। प्रार्थीगण ने उनका विवाह उक्त दिनांक के बाद वे करीब साल भर साथ रहे, किंतु इस वैवाहिक संबंध से उन्हें कोई संतान नहीं हुई। उनकी विवाह पत्रिका प्रदर्श एक, विवाह फोटोग्राफ प्रदर्श दो है। विराम। उनमें वैचारिक मतभेद अत्यधिक बढ़ जाने से वे पृथक रह रहे हैं।
तब से उनमें शारीरिक संबंध भी नहीं बने। विराम। उक्त दिनांक को पारिवारिक एवं समाज स्तर पर चर्चा के बाद आपसी सहमति से विवाह विच्छेद लेना तय कर लेख लिया गया, जिसकी छाया प्रति प्रस्तुत है। विराम। सहमति अनुसार प्रार्थी को प्रार्थी द्वारा छः लाख रुपए आजीवन भरण पोषण के लिए चेक से अदा किए जा चुके हैं तथा दोनों पक्ष द्वारा दिए गए सामान जेवर का लेन देन भी होकर कोई विवाद शेष नहीं रहा है। विराम। उनके द्वारा बिना दुर्भिसंधि आपसी सहमति से विवाह विच्छेद याचिका प्रस्तुत की है। विराम। प्रार्थीगण द्वारा बिना दबाव स्वेच्छया विवाह विच्छेद याचिका प्रस्तुत की है तथा उनमें वैवाहिक विवादों का समाधान हो चुका है। विराम। यह पाते हुए प्रार्थीगण की याचिका स्वीकार योग्य पाई जाती है। विराम। परिणामतः याचिका अंतर्गत धारा तेरह हिंदू विवाह अधिनियम से संस्कारित विवाह उक्त दिनांक आपसी सहमति के आधार पर निर्णय तिथि से विघटित घोषित किया जाता है। विराम। अपील ज्ञापन में यह उल्लेख किया गया है कि अधीनस्थ न्यायालय द्वारा पारित आदेश उक्त दिनांक में वादग्रस्त भूमि पर प्रतिवादी द्वारा कब्जा न करने, वादीगण को बेदखल न करने एवं वादीगण को वादग्रस्त भूमि के उपयोग व उपभोग से वंचित न करने के संबंध में अस्थायी निषेधाज्ञा जारी न करने के संबंध में आदेश विधि सिद्धांतों के विपरीत होने से प्रथम दृष्टया निरस्ती योग्य है। विराम। प्रतिवादी ने वादग्रस्त भूमि सर्वे क्रमांक छः सौ उनचास ओब्लिक चार रकबा दो हेक्टेयर स्थित विक्रय का अनुबंध करके बीस हजार रुपये वादी से प्राप्त दिन करो कर वादी का विक्रय अनुबंध पत्र संपादित एवं निष्पादित कराकर वादी को सौंपी थी। तभी से वादी का उक्त वादयस्थ भूमि पर कब्जा है विराम। उक्त तथ्य वादीगण के अभिवचनों एवं दस्तावेजों से प्रमाणित होने के बावजूद भी अधीनस्थ न्यायालय द्वारा अस्थायी निषेधाज्ञा आवेदन पत्र आंशिक रूप से निरस्त करने में गंभीर कानूनी भूल की है विराम समाप्त। दोस्तों इसको अच्छे से लिख लिया आपने, अभी इसको टाइप करो। टाइप करने के बाद में इसे देखो कितने शब्द हुए हैं, शब्दों के आधार पर आपको पता चलेगा कि मैंने स्पीड क्या बोली है, ठीक है। ये कमेंट मत किया करो कि स्पीड ज़्यादा है वो है, शब्द देख लिया करो, उससे आइडिया लग जाता है। फ्लक्चुएशन पे मत जाया करो, वो मैं खुद करता हूँ, ठीक है, कभी ज़्यादा कभी कम। शब्दों को कवर करने के लिए वो करना ही पड़ता है और वो एग्जाम का एक पैटर्न होता है, ठीक है। और ये सत्तर की स्पीड पे मैंने बोला है तो अच्छे से देख लीजिएगा इसको, इसको टाइप करो। फिर इसमें आ, मैच करना कि आपकी गलती क्या आ रही है, है की गलती आ रही है, बहुवचन की, एक वचन की, शब्द छूट गया, कुछ भी हुआ हो उसी आ, गलती पे आपको काम करना है। और डेली आपको यही करना है, जब भी ट्रांसलेशन करो उसका एनालाइज करोगे। जिनका पंद्रह मई से एग्जाम है हाई कोर्ट का, वो सभी यही काम करेंगे, जब जैसा कि मैंने एक वीडियो बनाया था उसमें बताया था, ठीक है। तो ऐसे धीरे धीरे आपकी गलतियाँ कम हो जाती हैं, ठीक है। Thank you.